Hind Bharat, आपकी अपनी आवाज।
नमस्कार, मैं योगेश शर्मा। पोकरण क्षेत्र के गोमट गांव के पास सेना के वाहन से हुए दर्दनाक सड़क हादसे में पिता पुत्र की मौत का मामला अब लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। घटना के तीसरे दिन मंगलवार को सुबह तक भी आरोपियों का कोई सुराग नहीं लग पाया है। हादसे में मारे गए पिता पुत्र के शव को लेकर परिजन और ग्रामीण 48 घंटे से ज्यादा समय से बैठे हुए हैं। उनकी मांग है कि हादसे को अंजाम देने वाले सेना के कर्मचारियों को तत्काल गिरफ्तार किया जाए। मृतकों के परिजनों को 50 लाख रुपए की आर्थिक सहायता राशि दिलाई जाए। इसके साथ ही मृतक के आश्रित और सरकारी नौकरी दिलाने और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद अनुसंधान में हत्या की धारा जोड़ी जाए। मामला बढ़ता देखकर जैसलमेर पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अजय सिंह सोमवार रात तक पोकरण में डेरा डाले रहे और वो हर गतिविधि पर नजर रख रहे हैं। वहीं गहलोत सरकार के मंत्री विधायक शाहले मोहम्मद भी यहां दो बार आ चुके हैं। वहीं पूर्व विधायक सांग सिंह भाटी और महंत प्रतापपुरी महाराज के शिष्य मदन देवासी भी घटना स्थल पर पहुंचे और ग्रामीणों की मांग का समर्थन किया। वहीं पुलिस प्रशासन सेना के अधिकारियों से बातचीत करके मामले को निपटाने का प्रयास कर रही है। सेना के बड़े अधिकारियों ने भी घटना को लेकर पुलिस को सहयोग करने का भरोसा दिलाया है। उल्लेखनीय है कि कस्बे में एक निवासी मजदूर रहमतुल्लाह और उसका बेटा फिरोज मोटरसाइकिल से गोमट की तरफ जा रहे थे। इस दौरान गोमट गांव के तालाब के पास सामने से आ रहे सेना के वाहन ने उनको अपनी चपेट में ले लिया था। हादसे के बाद पिता पुत्र को सेना के वाहन से उतरे चार जवानों ने अपनी गाड़ी में डाल दिया और अपने साथ ले गए। मौके पर खड़े लोगों ने हादसे और उन्हें गाड़ी में डालकर ले जाने की घटना देखी। उन्होंने सोचा कि सेना के जवान घायलों को अस्पताल लेकर जाएंगे। प्रत्यक्षदर्शियों की सूचना पर बड़ी संख्या में ग्रामीण और परिजन अस्पताल पहुंच गए, लेकिन काफी देर इंतजार के बाद भी कोई अस्पताल नहीं पहुंचा। इस पर उन्हें शक हुआ कि उन्होंने इसकी सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद पुलिस ने चार घंटों की मशक्कत के बाद पिता पुत्र के शवों को झाड़ियों से बरामद किया, लेकिन वहां ना तो सेना का वाहन मिला और ना ही जवान। मृतकों के परिजनों और ग्रामीणों का आरोप है कि सेना के जवान पिता पुत्र को अस्पताल ले जाने के बजाय घटनास्थल से करीब 25 किलोमीटर दूर झाड़ियों में पटक गए। वहीं हालात को देखते हुए गांव में बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात है। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहें Hind Bharat News.
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Hind Bharat. लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।